आज हम सुनेंगे तेनाली रामा की और एक कहानी एक रात जब तेनाली राम सोने के लिए गए थे तब उन्हें पत्तों के सरसराहट की हलकी सी आवाज सुनाई दी उस समय हवा तो बिलकुल नहीं चल रही थी थोड़ी देर सोचकर उन्होंने धीमी आवाज में अपनी पत्नी को कहा मेरी प्यारी मैंने सुना है कि कुछ कुख्या चोर हमारे पडोस में घूम रहे इसलिए हमारे पास मौजुद सभी गहने और पैसे चिपा देने चाहिए चलो चलो सारे गहने ले आओ मैं पैसे ले आता हूँ हाँ ठीक है लाती हो यह सुनते ही एक चोर ने दूसरे से कहा तेनाली रामा तो आज अमारी मदद ही कर रहे है वो धन कहां छुपा रहे है वो देख लेते है और फिर हम असानी से वो चोरी कर लेंगे थोड़ी तेर बाद तेनाली राम और पत्नी एक बड़ी लोहे की पेटी लेकर घर से निकले और उसे कुए में गिरा दिया चलो जी अब सोने चलते है फिर वो घर के अंदर चले गए और सोने के लिए जाने का नाटक किया चोरो ने थोड़ी देर इंतिजार किया और फिर एक चोर ने कहा लगता है सो गए चलो अब उस पेटी को कुए से निकालते है मुझे तो यकेन ही नहीं हो रहा है कि तेनली रामा के घर हम इतनी आसानी से चोरी कर रहे है ऐसा कहते हुए चोरो ने कुए से पानी खीचना शुरू कर दिया ताकि वो पेटी आसानी से निकाल सके चोर पूरी राद पानी निकालते रहे दिन के प्रकोप के दौरान उन्होंने पेटी को बाहर निकाला और जब उन्होंने उसे खोला तो वो बहुत हैरान हो गए अरे ये क्या इसमें तो सिफ पत्तर है लगता है तेनाली रामा ने हमें उल्लू बनाया मेरे पोदो को पानी देने के लिए धन्यवाद दोस्तो मुझे आपके श्रम का भुकतान तो करना ही होगा ना ये सुनते ही चोर तेनाली की पैर में माफी के लिए गिर गए हमें माफ कर दो तेनाली हम फिर कभी किसी के घर चोरी नहीं करेंगे हमें माफ कर दो जब उन्होंने कभी भी चोरी ना करने का वादा किया तब तेनाली ने उन्हें जाने दिया देखा दोस्तों कभी कभी कुछ कठिन परिस्तितियों में भी हम शान्त रहकर अपनी बुद्धी का उप्योग करके भी बाहर निकल सकते हैं सकते हैं